वंदे मातरम साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी YouTube channel Examen-Suresh Malviya Sir पर। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश में एक और और नई बड़ी भर्ती आई हुई है, तो उसके लिए कौन-कौन आवेदन कर सकता है, क्या-क्या योग्यताएँ हैं, उसके लिए कितने पद हैं और सैलरी उसकी कितनी है, तो इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि एम पी एस आई कांस्टेबल की जो भर्ती है वो कब तक आने वाली है आपकी। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक थोड़ी सी डिटेल साझा करना चाहता हूँ। अगर आप लोगों ने पटवारी का पेपर दिया हुआ है, ग्रुप टू सब ग्रुप फोर का पेपर दिया हुआ है, तो आप ये जो गूगल फॉर्म मैं आपको बताने वाला हूँ, इस गूगल फॉर्म को आप ज़रूर फिलअप कर दीजिए, ठीक है ना। इसकी जो भी डिटेल्स थी वो मैंने आपको बता दी थी कल एक वीडियो में। 210 लोगों का रिस्पॉन्स रिकॉर्ड हो चुका है दोस्तों, है ना। तो आपको इसको भरना कैसे है मैं आपको एक बार और बता देता हूँ। यहाँ पर आपको अपना नाम भरना है, जेंडर भरना है, अपनी कैटेगरी भरनी है, साथ में आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है, अगर आप सिर्फ ग्रेजुएट हैं तो ग्रेजुएट भर देना, कंप्यूटर कोई कोर्स के साथ ग्रेजुएट हैं या फिर computer course P G D C D C अलग से किया है तो वो भर सकते हैं। कोई स्पेशलिटी है जैसे कि M A, L S G D, L L B, journalism या फिर कोई और स्पेशलिटी अगर आपके पास है तो आप वो भर सकते हैं। एग्ज़ाम डेट कब थी, एग्ज़ाम शिफ्ट कौन सी थी, यहाँ पर सिर्फ अपने नंबर डालें आप, जो भी आपके नंबर हैं सिर्फ नंबर डालें और ए बी सी डी कुछ भी ना लिखें, जो भी लिखना है वो आप यहाँ लिख के फिर इसको आप सबमिट करा सकते हैं। 210 लोगों का रिस्पॉन्स रिकॉर्ड यहाँ पर हो चुका है, आप देख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर मुझे ये सबका जो जो डेटा है वो मिल रहा है, मैं अच्छे से एनालिसिस कर पाऊँ इसलिए मुझे कम से कम नहीं तो एग्ज़ाम खत्म होने तक मुझे 3000 से ज़्यादा लोगों का डेटा अगर मुझे मिल जाता है, हर शिफ्ट के 50 से ज़्यादा लोगों का डेटा मिल जाता है, तो मैं अच्छे से एनालिसिस कर पाऊँगा। साथ में मैं ये डेटा भी आपके साथ शेयर करूँगा। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगी, टेलीग्राम ग्रुप में भी मिल जाएगी। अगर आप नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएँ। तो ये चीज़ मैं आपको शेयर करा दूँगा, आप भी दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस फॉर्म को भर पाएँ और हमारे पास ज़्यादा डेटा आ पाए। चलिए ठीक है, वीडियो पे वापस चलते हैं। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं थोड़ा सा स्लो चल रहा है, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए ये है समूह वन, उप समूह वन के अंतर्गत वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी एवं वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी के पदों हेतु, और दूसरा ये है ग्रामीण उद्यान विकास अधिकारी, ठीक है ना, एवं ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी। तो इनकी ये दो जो भर्तियां हैं वो भर्तियां इसमें होने वाली है, ठीक है ना। तो अभी आप देख पाएंगे कि इनके लिए जो आवेदन फीस वगैरह आपको पता ही है कितनी क्या लगती है। 17 तारीख से फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे, <clears throat> एक मई आपकी लास्ट डेट है, ठीक है ना, फॉर्म भरने की, ये चीज़ आपको पता है, ठीक। फिर आपके ये एग्ज़ाम्स की डेट दे के रखी हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर इंपॉर्टेंट है आपके फॉर्म भरने की डेट्स, तो इनको ज़रूर ध्यान दे लेना। परीक्षा आपकी जुलाई में होगी, 15 जुलाई 2023 को आपकी परीक्षाएं होंगी, ठीक है। इसके अलावा इसमें देख सकते हैं आयु सीमा आपको 18 से 40 है, छूट आपको 5 साल तक और जो भी आपकी है वो दे के रखी हुई है। यहाँ पे पद देख लेते हैं, यहाँ पर आपके जो पद हैं कि जो आपके वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी और या फिर वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी की जो आपके है, एक और और टेबल आपके पास है, यहाँ पर आपको बत्तीस पद दे के रखे हैं, ठीक है ना। वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी के पच्चीस पद हैं, कृषि विकास अधिकारी के छः पद हैं और फिर इसके अलावा वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी का एक पद है। तो टोटल करके आपको बत्तीस थर्टी टू जो पद हैं वो दे के रखे हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इसका वेतनमान काफ़ी अच्छा है, चौंतीस हज़ार आठ सौ पे लेवल नाइन का आपको वेतनमान दे के रखा है। और उद्यानिकी horticulture में स्नातकोत्तर यानी कि पीजी आपको चाहिए यहाँ पर, तो ये आपकी यहाँ पर योग्यता रहेगी। दोस्तों यहाँ पर ये जो वेतनमान दे के रखा रहता है चौंतीस हज़ार आठ सौ से एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ, तो एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ मैक्सिमम रहता है, ये नहीं मिलता आपको। चौंतीस हज़ार आठ सौ जो है वो मिलता है, साथ में इसका महंगाई भत्ता मिलता है जो कि अभी अड़तीस परसेंट है और अभी मध्य प्रदेश सरकार इसको बढ़ाने वाली है, ठीक है ना। तो ये मिलता है। और अभी आपको सत्तर अस्सी नब्बे परसेंट वाला रूल था, ठीक है ना, सत्तर अस्सी नब्बे परसेंट चौथे साल आपको सौ परसेंट मिलेगा। ये रूल आपका ख़त्म होने वाला है, मैं आपको वो वो भी अगली वीडियो में आपको साझा करूँगा, ठीक है। और वरिष्ठ कृषि कृषि विकास अधिकारी के लिए आपके पास जो योग्यता होनी चाहिए, ठीक है ना, कृषि से संबंधित विषय में स्नातकोत्तर या फिर कृषि में इंजीनियरिंग, ठीक है, इसमें तो और अच्छा वेतनमान है, छत्तीस हज़ार दो सौ से स्टार्ट है ये, ठीक है ना। तो ये दोनों के लिए योग्यताएँ आप देख लेंगे। इसके अलावा जो आपके अगले पद हैं, ठीक है, ये आपका सिलेबस रहने वाला है हिंदी, अंग्रेजी, जीके, गणित, रीजनिंग, विज्ञान, कंप्यूटर ज्ञान। तो ये सात सब्जेक्ट तो आपके ये आने वाले हैं सौ नंबर के। <clears throat> फिर इसके अलावा आपको जो आपका रिलेटिव सब्जेक्ट रहेगा, ठीक है, उसका सिलेबस भी इसी नोटिफिकेशन में दे के रखा है। तो टेलीग्राम में आप लोग नोटिफिकेशन देख लेंगे या फिर आप लोग ई एस बी की वेबसाइट पे जाके भी नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो वहाँ पर आपको ये विषय से रिलेटेड आपको आ, जो रहेगा आपका सिलेबस आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर काफ़ी अच्छी वैकेंसी है भर भर के। तो आपको ग्रामीण कृषि विकास अधिकारी की अट्ठारह सौ बावन वैकेंसी हैं। फिर इसके अलावा प्रयोगशाला टेक्नीशियन की तेरह हैं, प्रवेश विस्तार अधिकारी की हैं चार, प्रयोगशाला टेक्नीशियन की एक और प्रक्षेत्र विस्तार अधिकारी की तेईस पद हैं। कृषि निर्देशक का एक पद है, ग्रामीण उद्यान विकास अधिकारी के बावन पद हैं। तो इतने करके उन्नीस सौ छियालीस पद ये हो गए आपके। और वहाँ पे तो टोटल लगभग दो हज़ार के आसपास आपके पद हैं, दो हज़ार से कम है लेकिन लगभग दो हज़ार के आसपास आपके पद हैं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि इनके लिए जो योग्यताएं हैं, अच्छा पहले तो वेतनमान देखिए पच्चीस हज़ार तीन सौ है, काफ़ी अच्छा वेतनमान है, छत्तीस सैंतीस हज़ार रुपये आपकी सैलरी बनेगी। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि कृषि में कृषि या उद्यानिकी में स्नातक आपको चाहिए है। फिर इसके अलावा आपको यहाँ पर आपको देखिए आप देख पा रहे हैं कि प्रयोगशाला टेक्नीशियन, यहाँ पर जिनके पास सिर्फ बीएससी है सेकंड ग्रेड में, है ना, तो वो इसमें भर सकते हैं। सिर्फ बीएससी वाले भी भर सकते हैं, बीएससी कृषि और बीटेक कृषि अभियांत्रिकी भी आप भर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं सिर्फ बीएससी लिखा हुआ है यहाँ पर, बीएससी द्वितीय द्वितीय श्रेणी, ठीक है, ये लोग इसमें भर देंगे। फिर प्रक्षेत्र विस्तार अधिकारी के लिए आपकी योग्यताएं हैं बीएससी उद्यानिकी, वानिकी, ठीक है ना, कृषि और फिर इसके बाद कृषि अभियांत्रिकी, काफ़ी अच्छा इसमें वेतनमान आपको दे के रखा है। तो आप इन पोस्टों को ज़रूर अप्लाई करें अगर आप एग्रीकल्चर फील्ड से या फिर आपके पास सिर्फ बीएससी भी है तो आप प्रयोगशाला टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर भी आपके प्रयोगशाला टेक्नीशियन की वैकेंसी दे के रखी है, ठीक है दोस्तों। तो ये था आपका इस नोटिफिकेशन के बारे में जानकारी। साथ में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर सिलेबस सेम है, बस थोड़ा सा चेंजेस हैं सिलेबस में, तो आप लोग वेबसाइट पे देख लेंगे, अलग-अलग सिलेबस दे के रखे हैं दोनों ही भर्तियों के लिए, ठीक है ना। तो अब अपन देखते हैं कि जो आपको जो वेतनमान मिलेगा, मैंने आपको बताया था जो आपको पहले सत्तर अस्सी नब्बे परसेंट मिलता था, अब वो पूरा सौ परसेंट आपको वेतनमान मिलने वाला है, ठीक है। साथ में जो आपका प्रोबेशन पीरियड है वो चार साल से घटाकर दो साल कर देने को, है ना, यहाँ पर प्रस्ताव लाया गया है, ठीक है ना। तो ये अभी आपका जल्दी ही हो जाएगा और ये जितनी भी चुनावी ये प्रक्रियाएं हैं चुनाव से पहले पूरी हो जाएंगी, आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि 15 अगस्त तक सभी खाली पद भरने का लक्ष्य यहाँ पर रखा गया है। तो मतलब चुनाव से पहले आप सभी को जो भी आप लोग एग्ज़ाम देंगे, ये एग्ज़ाम भी आपका जुलाई में होगा, तो संभावना है कि ये भी आपका सितंबर अक्टूबर सितंबर अक्टूबर तक, यानी कि चुनाव से पहले इसको पूरा करा लिया जाए। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में यही था। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। I think मैंने आपको सभी जानकारी दे दी है, कोई जानकारी मैंने आपको आ, अगर मिस करी हो तो बता देता हूँ मैं आपको। हो सकता है मैंने आपको M P S I constable कब आएगी ये नहीं बताया है। तो M P S I constable की वैकेंसी दोस्तों, जैसे आपकी ये जो वैकेंसी आई हुई है ना, जो कृषि विस्तार अधिकारी वाली, तो ये जैसे अचानक से दे दी गई है और इसका पेपर जुलाई में है। तो दोस्तों इसके बाद जो एम पी एस I और जो कांस्टेबल की वैकेंसी है, ये पहले भी न्यूज़पेपर में आ चुका है, पहले भी बयान आ चुके हैं कि अगस्त में इसका पेपर होगा और इसकी अब आपको इसी महीने या अगले महीने इसकी नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिल सकती है। तो जो लोग भी पटवारी एग्ज़ाम में लगे हुए हैं वो इसकी एग्ज़ाम की तैयारी बिल्कुल जारी रखें और सेम सिलेबस लगभग लगभग आपका है, इंग्लिश वगैरह के लिए आपने काफ़ी अच्छी तैयारी करी है, तो जिसके भी 120 से ऊपर नंबर हैं वो बहुत अच्छे से तैयारी स्टार्ट कर दें, बाकी लोग भी अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें। तो एम पी एस I की भर्ती आपको अगले महीने तक देखने को इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और इसका जो एग्ज़ाम है वो अगस्त में होगा, क्योंकि उसके बाद आप ये चुनाव से बाद एग्ज़ाम करा के सरकार को कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है ना। तो अभी ये एग्ज़ाम आपसे करा लेंगे। तो एम पी एस I के जो भी ख्वाब देख रहे हैं वो तैयारी स्टार्ट कर दें। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।